राधे राधे दोस्तों, vastutipsforhome चैनल में आप सभी दोस्तों का, माता बहनों का स्वागत है। दोस्तों, अगर घर के अंदर कलेश रहता है, पति पत्नी में नित्य का कलेश है, तो घर का कलेश दूर करने के लिए एक छोटा सा उपाय बता रहे हैं। अगर इस उपाय को करते हैं तो केवल इस उपाय को करने मात्र से घर के अंदर से सभी नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाती है, पति पत्नी का कलेश दूर होता है और पति पत्नी में प्रेम बढ़ता है। पति पत्नी में प्रेम बढ़ाने का ये एक अचूक उपाय है। इसे पति पत्नी कोई भी कर सकता है। इसे शुक्ल पक्ष के शनिवार के दिन से सायकाल के समय शाम को पाँच बजे से लेकर के दस बजे के बीच तक शाम को कभी भी कर सकते हैं। इस उपाय को आप जरूर करें। दोस्तों, इस उपाय में जो है आपको करना यह है, आपको बाजार से काले उड़द के पापड़ लेकर के आने हैं। एक पैकेट पापड़ लेकर के आएँ। जो काले उड़द होते हैं उनके पापड़, छोटे-छोटे पापड़ लेके आएँ कि जिसमें कम से कम बयालीस पापड़ तो होने ही चाहिए। बयालीस पापड़ों की आपको आवश्यकता पड़ेगी। आपको जो है सायकाल के समय दो पापड़ लें। शनिवार के दिन से इक्कीस दिन लगातार करना है। आपको शाम के समय दो पापड़ लेकर के उन पर थोड़ी सी दही डालें, जरा सी दही डालें, थोड़ा एक चुटकी सिंदूर डालें और पांच काली मिर्च रख करके घर के कलेश को दूर करने के लिए, पति पत्नी में प्रेम बढ़ाने के लिए प्रार्थना करें और उसे ढककर के ले जाएं और जाकर के पीपल के पेड़ के नीचे रख दें। वहाँ अपनी सात बार मनोकामना बोल करके प्रणाम करके चले आएं, पीछे मुड़कर के ना देखें। कोशिश करें आते जाते समय किसी से बात ना करें तो अच्छा है। कोई आवाज़ पीछे से दे तो पीछे मुड़ के ना देखें और घर आकर के अपने हाथ पैर धो करके तब कमरे के अंदर जाएं। इक्कीस दिन लगातार इस उपाय को करने से घर के अंदर सुख शांति का वास हो जाता है, सभी दरिद्रता घर से चली जाती है और हर प्रकार से परिवार में सुख समृद्धि का वास होता है। पति पत्नी में इतना प्रेम बढ़ जाता है, लाखों लोगों को इसका फायदा मिला है। आप भी इसे आजमाएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को राधे राधे।